एक बात बताईए आपने वो कहानी तो जरूर सुनी होगी कि एक भगवान ने इस रिष्टी और इंसानियत को बचाने के लिए विष्ट का घड़ा पी लिया था जिसके बाद से सभी लोग उन्हें भगवान के रूप में पूजने लगे तो उनके साथ क्या किया जा सकता है भगवान का तो नहीं पता लेकिन जो इंसान हमारे समाज के और हमारे देश की राजनिती और उसके जूट के जहर को पीने की कोशिस कर रहा है और सिर्फ कोशिस नहीं कर रहा बलकि पिछले कई सालों से पी भी रहा है उस मुहमद जुबैर के साथ क्या क्या हो रहा है यह हम सभी को देखने और समझने की ज़रुत है और उस पर चिंता करने की जरुद है चिंतन करने की जरुत है मुअमद जुबैर ने गोधी मीडिया और विभिन पार्टियों के प्रतारित करने की कोशिस की जा रही है तरह तरह से अलग अलग तरीकों से जान से मारने तक की धमकी दी जा रही है इस मामले पर हम विस्तार से बात करेंगे अभी बता देता हूं वीडियो को पूरा देखिएगा अंत तक देखिएगा रास्थान से चौकानी वाले खबर से देखिएगा और सावधान भी हो जाईएगा क्योंकि यदि जल साहब के आफिस में तस्वीर भेज कर ब्लैक मेल किया जा सकता है तो फिर हम लोग तो आम आदमी है हाल ही में करनाटक में भाच्वा विधायक के घर से करोड़ों रुपए मिले थे उनके पुत्र 40 लाख रु के उपर लागू होना चाहिए सभी नेताओं के उपर सभी पार्टियों के उपर या फिर सिख भारती जंता पार्टी की लोगों पर ही होगा गौमांस ले जाने के संदे में एक और मुस्लिम व्रती की पीट-पीट कर रत्या कर दी गई है इस दर्दनाख और अमानुए देख रहे हैं तो फेस्बुक पर हमारे पेज को फालो और लाइक कर लीजिए यूट्यूब पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए देश को गोधी मीडिया के जहरीले प्रकोप से बचाने और जनता की आवाज को बुलंद करने के लिए आप सभी संरोध है कि वीडियो पुराना है वीडियो भले ही दो साल पुराना हो लेकिन होली के नाम पर मैलाओं के साथ जो जो हो रहा है वो बिल्कुल भी पुराना नहीं है उम्मीद है आप सब हमें माफ करेंगे वही धर्म की नगरी कही जाने वाली कासी यानि वारानसी में होली के आउसर पर गर पहुंची ही नहीं। पूरी रात वो लड़की जंगल में तड़ती रही। सुब़ सुब़ किसी तरह से घसिटी हुई सड़क के किनारे वो पहुंची जहां दूध वाले ने उसे देखा और घर वालों को इत्तला किया। आखिर क्या हो गया है उत्तर प्रदेश को। क्यों महिलाओं को लेकर इतने जगहने अपराद रोजाना सामने आ रहे हैं। इस लड़की के साथ जो हुआ है उसकी कलपना करने से भी रूह काम जाती है। कलपना करके देखिए किसी बेटिया के साथ, किसी इनसान के साथ इतनी जगहनेता कैसे की जा सकती है। कि वो चरितरहीन थी और हम में से ही बहुत सारे लोग उस लड़की को बुरा भला करके इस मामले को भोल जाएंगे। मगर याद रखिएगा जब अपनी बारी आती है तब समझ में आता है। ये लड़की अभी भी बोल नहीं पा रही है। मुकदमा दर्ज हो गया है, मेडिकल जाँज जारी है। बाकी रामराज एकदम टना टन चल ला है, चिंता करने की कोई बात नहीं है। आपको करनाटक से उठाया गया हिजाब मामला तो यादी होगा। जिस तरह से बीजेपी के नेताओं और आईटी सेल और गोधी मीडिया ने इस मामले पर महीनों की बहस चेड़ी थी, ऐसा लग रहा था कि मुल्क में इससे बड़ी कोई समस्या आई नहीं रह गई है। अब आप ब्रिटेन के नए वाले प्रधान मंतरी को भी जान लीजे, जानते तो होंगे ही, याद भी होगा, प्रधान मंतरी बने थे, तो किस तरह से गोधी मीडिया और आईटी सिल और तमाम नेतालों कह रहे थे कि भारती मूल का आदमी ब्रिटेन का प्रधान मंतरी बन सिना फुलाओ लड़ू खाओ खुसी मनाओ खुसी मनाओ अच्छी बात है लेकिन जरा इस खबर को भी देख लीजिए एक तरफ हमारे देश में लड़कियों के स्कूल में हिजाब पानने को लेकर विवाद खड़ा हो जाता है महिनों तक नटंकी चलाई जाती है दूसरी तर और क्या हम भारत के लोग इस तरह की कोई कलपना कर सकते हैं वही राजस्थान में एक जजज के आफिस से लेकर घर तक लिफाफे में बंद कुछ असलील तस्वीरे भेजी गई और धंकी दी गई कि यह तस्वीर वारेल करा दी जाएगी यदि आपने 20 लाख रुपए की फ कर दिया पुलिस अब इस मामले की जांच कर रही है आप में से बहुत सारे लोग सोसल मीडिया पर अक्सर टश्मीरे अप्लोड करते होंगे मैलापुरू सभी लोग करते होंगे तो कृपया ऐसा करने से पहले एक बार दिमाग की घंटी बजाईए क्योंकि जिन चीजों को ह हसनपुर गाओं के रहने वाले 56 वर्षी नसीम कुराशी के रूप में हुई है परिवार वालों का ये आरोप है कि पुलिस आरोपियों को बचाने की कोशिज कर रही है गौमान सर गोरक्षा के नाम पर आये दिन इतनी हत्याय हो रही है कि अब ये खबर आम हो चुकी है हाल कि नासिर और जुनैद के हत्यारों को तुरंट ग्रफतार करकर करवाई की गई होती तो साइद ये वाली घटना ना होती और उससे भी पहले कि घटनाओं में ये दिकारवाई होती तो साइद नासिर और जुनैद आज भी जिन्दा होते बिहार के इस घटना में भी आरोप और पटना में लगभग 15 जगहों पर एक साथ चापे मारी की गई है कबर ये भी है कि लालुयादों की तीन बेटियों के गर्भी रेड़ की गई है लालुयादों के बेटे तेजसुयादों के दिल्ले आवास पर भी डी की टीम पहुंची ये सवाल लगतार उठ रहा है कि ज इसलिए विपक्षी दलों को बदनाम करके उनके चरित्र को बश्टाचारी बदाने की कोशिस की जा रही है ताकि जनता को बरगलाया जा सके अब इस पर भारते जनता पार्टी के नेताओं का जवाब क्या हो सकता है आप जानते ही है उनका कहना है कि जांच एजनसिया स्व जांच एजनसियों को कोई सबूत नहीं मिल रहा है या फिर सिर्फ जांच के नाम पर लोगों को बरगलाने और लोगों के दिमाग में एक अलब तरीके की विचारधारा सेट करने की कोशिस की जा रही है करनाटक में हाल ही में भाजपा विधायक के बेटे को 40 लाख रुप पुलिस के चापे के दौरान विधायक और उनके बेटे से अधिकारियों द्वारा नगदी जप्त करना उन्हें दोसी गोशित करने और उन्हें भरस्ट के रूप में चित्रित करने का अधार नहीं हो सकता कोट ने ये भी कहा है कि आरोपियों को अपने मामले का बचाओ कर उनका प्रसारण जारी रखा जाता है तो ये वादी के चरित रहनन के अलावा और कुछ भी नहीं है आगे कहा गया कि इस मामले में मीडिया रिपोर्टिंग के कारण सम्मदित भाजपा विधायक की गरिमा से समझाओता किया जा रहा है कुल मिलाकर कोट का कहना ये है कि वि सहाली के लिए जहर का घूंट पीने वाले इस व्यक्ति की पिछले कई सालों से लगातार मुहमद जुबैर ने जिस तरीके का काम किया है एक लोकतांत्रिक देश के रूप में इन्हें अच्छे तरीके से सम्मानित किया जाना चाहिए लेकिन इन्हें सम्मान देना तो अर्मी अकेला करता रहता है इनके बारे में बस इतना ही कह लीजिए कि एक अकेला करोणों अर्बों के आईटी सेल और गोधी मीडिया पर भारी पड़ रहा है अब जाईसी बात है गोधी मीडिया के लपड़ जंडिस बैठ कर 24 घंटा जूट और नफरत का पकवान बनाए और अकेला और मुहमद जुबैर पहर से ठोकर मार कर उसे गिरा दें तो कस्ट तो होगा ही पिछले दिनों आपने देखा था कि किस तरह से मंगणहंत मामले पर इन्हें गिरफतार कर लिया गया हफ्तों तक जेल में बंद रखा गया कुछ सुप्रीम कोट को कहना पड़ा ग कर मुहमद जुबैर ने सारी पोल खोल दी और इस पूरे मामले का खुलासा करने के बाद सड़ें द्रकारियों के निसाने पर आ गये हैं सोचल मीडिया पर इन्हें लगातार जान से मारने की धंकी दी जा रही है रोज की हजारों गालिया तो इनके खाते में पर्मनेंट है आईटी सल और गोदी मीडिया के लपर जंडिस तो पीछे ही पड़े रहते हैं एक बार फिर से इन्हें लगातार जान से मारने की धंकी दी जा रही है और सिर्फ जुबैर को ही नहीं बलकि इनके पूरे परिवार क्यों और महिलाओं तक को टारिट किया रहा है ये बात कि ही चिंता जयनक है कि जिस मोहमज जुबैर ने अपने और अपने परिवार की जिन्दगी भयंकर रूप से जोकिम में डाल कर नजाने देश की कितने लोगों की जान बचाई है इन डारेक्ट वे में देश को कितने ही जहरीले जूटों से बचाया है लेकिन क्या हमारा देश हमारे देश की पुलीज, हमारा प्रसाशन और हमारी विवस्था इस व्यक्ति को सुरक्षात मोहया नहीं करा सकती आज जब देश का पूरा का पूरा गोधी मीडिया और बड़े बड़े आईटी सिल रोजाना थोक के भाव में जूट फैलाने में लगे हुए हैं ऐसे में म की बहुत सारी कंपनियों का लंबा चोड़ा घाटा हुआ है मजदूरों के काम छोड़ने की वज़े से ऐसे में यदि देश की जन्टा मुहमद जुबैर की एहमेत नहीं समझेगी तो यह हमारे देश के लिए बहुत ही स्तरमनाक होगा घातक भी होगा और नुक्साय धैक और वो लोग कौन है जो मुहमद जुबैर को इस तरह की धंकियां दे रहे हैं या लगातार देते हैं यह बताने की जरूरत तो नहीं है उनकी विचार धारा कौन सी है वो किस राजनेतिक दल से संबंदित है यह सब कुछ असपस्ट है हमारी वीडियो अच्छे लगी हो तो ज्यादा ज्यादा लोग तक पहुचाएं आर्थिक मदद करने के लिए इस क्यूर कोड या फिर इस मोबाइल नंबर का प्रयोग कर सकते हैं हम से जुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद चाहिंद